Hello guys, welcome back to the YouTube channel Android NC सभी brand अपना एक नया फ्लैक्स से स्मार्टफोन फरवड़ी में लॉंच करने वाली दोस्तों तो Nokia क्यों पीछर है? Nokia भी अपना एक नया फ्लैक्स से स्मार्टफोन फरवड़ी में लॉंच करेगी जिसका नाम Nokia 9.2 है तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Nokia 9.2 के स्पेशिफिकेशन प्राइस और इसके लॉंच डेट के बारे में तो सबसे पहले बात करें इसके डिस्प्ले के बारे में दोस्तों तो Nokia 9.2 में आपको 5.99 इंच का P.O.LED डिस्प्ले देखनी को मिलेगा साथ ही यहाँ पे आपको Full HD Plus का रिजिलिशन देखनी को मिल जाएगा फोन के टॉप राइट साइड कारणर में आपको पंच और लॉज दिया गया है जहाँ पे आपको फ्रेंट फिस्प्ले में ही देखनी को मिल जाएगा अब बात करें इसके कैमरा के बाएं दोस्तों तो पीछे के दरप से आपको Quad Rare Camera का सेट अप मिलेगा और जो कैमरा है यहाँ पे आपको 13 Megapixel का Quad Rare Camera मिलेगा जारो जो कैमरा है वो 13 Megapixel का ही देखनी को मिलेगा और फ्रेंट में आपको 24 Megapixel का सेलफी कैमरा देखनी को मिल जाएगा जिससे आप काफी अच्छे सेलफी क्लिक कर पाओगे अब बात करते हैं इसके हाडवेर के बार में तो Nokia 9.2 में आपको Snapdragon का latest processor देखनी को मिलेगा यहाँ पे आपको Snapdragon का 865 वाला chipset देखनी को मिल जाएगा विद OctaCode 2.9 GHz के processor के साथ जो GPU है वो आपको Adreno का 650 का देखनी को मिलता है साथ ही यहाँ पे आपको Android 10 जो है What of the Box देखनी को मिल जाएगा Nokia 9.2 में और यहाँ पे आपको 5G connectivity का भी support देखनी को मिलेगा स्मार्टफोन में अब बात करते हैं RAM और रोम बेट के बारे में दोस्तों यहाँ पे आपको 6G RAM और 8G RAM देखनी को मिलेगा साथ ही यहाँ पे आपको 64GB 128GB और 256GB वाला इंटरेश्चों देखनी को मिल जाएगा और Nokia 9.2 में आप memory card लगा करके इंटरेश्चों इसको expand नहीं कर सकते हो अब बात करें इसके बैटरी के बारे में तो यहाँ पे आपको 4500GB का बैटरी देखनी को मिलेगा साथ ही यहाँ पे आपको 44W का fast charging का support देखनी को मिल जाएगा Nokia 9.2 में अब बात करें इसके launch date के बारे में दोस्तों तो Nokia 9.2 जो है यह 19 फरवड़ी को launch होने वाला है क्यूंकि सभी brand अपना नया फ्लैक्स स्मार्टफोन फरवड़ी में ही launch कर रही है तो Nokia भी अपना 9.2 को फरवड़ी में ही launch कर देगी अब बात करते हैं इसके price के बारे में तो 8GB डायम के साथ जो 128GB वाला इंटर्वेश्ट हो जाए इसका price आपको 59,990 पड़ेगा काफी दिनों के बाद Nokia अपना एक नया फ्लैक्स स्मार्टफोन launch करने वाली है क्या आप excited इस phone के लिए Nokia 9.2 के लिए तो प्लीज आप मुझे comment करके बताईएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसा करता है आप लोग को यह वीडियो पसंद आ होगा अगर वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को like कर दिजेगा share कर जेगा और चैनल को subscribe कर लीजेगा अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो तो प्लीज आप मुझे comment करके बता सकते हैं फिर में मिलता है एक new और एक exciting वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिंद वांदे मात्रम Thank you for watching this video